हेलो एवरीवन, राधे राधे। आज की वीडियो में लेके आई हूँ आप लोगों के लिए बहुत सुंदर सी ड्रेस। देखिए फ्लावर शेप में ये ड्रेस आई हुई है। ज़ीरो से एक नंबर के लड्डू गोपाल जी को ये आ जाएँगी। देखिए बहुत सुंदर सी ये ड्रेस बनी हुई है। फुल ट्यूटोरियल आपको आगे को मिल जाएगा। तो सबसे पहले तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा बेल आइकन के साथ। बेल आइकन ऑल में प्रेस कीजिएगा, ठीक है। कब कभी भी हम वीडियो बनाते हैं और अपलोड करते हैं तो उसका एक मैसेज आ जाता है उन लोगों के पास जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब किया होता है और बेल आइकन ऑल में प्रेस किया होता है, ठीक है। बाकी अगर अदरवाइज आपने अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया है तो आप जैसे ही यूट्यूब खोलेंगे तो आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी, ठीक है। तो ये इस ड्रेस को हम दो तीन कलर में या एक कलर में भी बना सकते हैं, आपकी चॉइस है, आप किसी भी कलर में बना सकते हैं, ठीक है। तो आगे आप देखेंगे इसका फुल ट्यूटोरियल कैसे बनाया हमने स्टेप बाय स्टेप। तो थोड़ी सी जहाँ पे भी गलती होती है मैं हर बार आपको बता देती हूँ, जो मैंने गलती की है आप मत कीजिएगा। आपको क्या करना है, चोली सेम तरीके से बनानी है, बस आपको ये याद रखना है जहाँ पे हमने बाजू अलग किए, बाजू के फंदे अलग कम करने के बाद जब हम एक रो उल्टी बना करके और दूसरी रो में हमने सीधे जाली दे दी थी, वो आप गलती मत कीजिएगा। आप क्या करेंगे, बाजू अलग करने के बाद बैक रो में सारे फंदे बना लेंगे, फ्रंट बैक और फ्रंट के, उसके बाद सीधी रो बनाएँगे, सीधी रो, ठीक, फ्रंट रो, ठीक है, फ्रंट रो एकदम सीधी सीधी बनाएँगे, जाली नहीं देंगे, फिर बैक रो बनाएँगे। मतलब आपको दो रो बना लेनी है, उसके बाद तीसरी रो जो फ्रंट आएगी उसमें आपने फंदे बढ़ाने हैं, ठीक है। तो इससे क्या होगा, थोड़ी सी आपकी दो रो चोली बढ़ जाएगी, मतलब थोड़ी सी चोली बढ़ जाएगी, वो अच्छी लगेगी। वैसे ये भी अच्छी लग रही है, लेकिन फिर भी मुझे लगता है, ठीक है, तो मुझे लगता है इसमें दो रो और बननी चाहिए थी, ठीक है। तो ऐसे बना लीजिएगा। बाकी ये बहुत सही बनी है। आपको फंदे उतने ही बढ़ाने हैं जितने मैंने बोला है। 92 फंदे हो जाने हैं यहाँ पे, 92 फंदे होंगे तभी आपका पैटर्न सही बैठेगा, एकदम फिट, ठीक है। तो कहीं पे भी आपको कोई प्रॉब्लम आती है, कोई कंफ्यूजन होती है तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा, मैं आपकी हेल्प करूँगी, ठीक है। तो चलिए इस ड्रेस को बना लेते हैं। तो यहाँ पे हमने 11 नंबर के नीडल लिए हैं और थ्री प्लाई वूल है हमारी, ठीक है। फंदे ले लेते हैं हम, नौ फंदे ले लेंगे। चार रो बना लेते हैं इसकी, पल्ले में बना लेंगे, चारों रो हम उल्टी उल्टी बनाएँगे, ठीक है। इस तरह से ये एक पहली सीधी, दूसरी उल्टी, तीसरी सीधी, चौथी उल्टी, ठीक है। चार रो बना लेते हैं और दोनों साइड से हम इसी तरह से परले में बनाएंगे। तो चलिए कंप्लीट कर लेते हैं इसको।
तो देखिए, चारों बनाने के बाद फ्रंट साइड में आ गए हम। पहला फंदा ले लेंगे ऐसे ही और जाली दे देंगे, ठीक है। धागा आगे ही रखेंगे, इस तरह से एक जाली दे देंगे, ठीक है। ये फ्रंट साइड हो गया, धागा आगे करेंगे, दूसरी जाली दे देंगे, ये बाजू का हो गया, धागा आगे करेंगे, तीसरी धागा आगे करेंगे, चौथी धागा आगे करेंगे, पांचवी धागा आगे करेंगे, छठवीं धागा आगे करेंगे, सातवीं और धागा आगे करेंगे, आठवीं। आठ जाली, लगातार हम आठ जाली देंगे। बैक रो बना लेते हैं, कंप्लीट कर लेते हैं, उल्टी उल्टी। पहला फंदा ऐसे ही ले लेंगे, बाकी फंदों को उल्टा उल्टा बना लेंगे। तो देखिए बैक रो हमने कंप्लीट कर ली। अब देखिए पहली रो में तो हमने नौ फंदे थे तो आठ जाली दे दी। अब कैसे देंगे, अब हमको आठ जालियाँ देनी है और फंदे बढ़ गए हमारे, तो क्या करेंगे, पहला फंदा हम ऐसे ही ले लेंगे, दूसरे फंदे को उल्टा बना देंगे क्योंकि ये बॉर्डर आएगा हमारा, ठीक है। ये हो गया। इसके बाद हम जाली देंगे, धागा आगे करेंगे, एक जाली दे देंगे, ठीक है। फिर धागा आगे करेंगे, कितने फंदे बना लेंगे, एक दो तीन जाली के साथ, ठीक है। फिर धागा आगे करेंगे, एक फंदे की जाली दे देंगे, ठीक है। फिर धागा आगे करेंगे, कितने फंदे बनाएंगे हम जाली के साथ, एक दो तीन। फिर धागा आगे करेंगे, एक जाली दे देंगे। फिर धागा आगे करेंगे, फंदा बनाएंगे, एक दो तीन, ठीक है। फिर धागा आगे करेंगे, एक जाली लेंगे, धागा आगे करेंगे। अब इस साइड हमको लपेट लेना है, ऐसे धागा आगे करके ऐसे लपेट लेंगे और एक फंदा उल्टा और एक फंदा, लास्ट फंदा हमारा हमेशा सीधा ही आएगा। तो यहाँ पे दो जाली हो गई हैं कंप्लीट। बैक रो हम पूरी उल्टी बना लेंगे। तो आठ जाली पहले और आठ जाली अब, सोलह फंदे बढ़ गए हैं। और पहले कितने फंदे थे, नौ। सोलह फंदे में नौ फंदे प्लस करेंगे तो इतने फंदे हो गए हमारे। तो चलिए इसको कंप्लीट कर लेते हैं बैक रो। तो देखिए टोटल यहाँ पे ट्वेंटी फाइव फंदे हो गए हैं। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस बीस इक्कीस बाईस तेईस चौबीस पच्चीस, पच्चीस फंदे हो गए हैं। तीसरी जाली है, लास्ट जाली। तो देखिए कैसे बनाएंगे। आठ जालियाँ फिर से देंगे हम, एक फंदा ले लेंगे ऐसी, दूसरे फंदे को बना लेंगे उल्टा, धागा पीछे करेंगे, एक फंदा बना लेंगे सीधा, फिर धागा आगे करके एक जाली दे लेंगे और इसको बना लेंगे, ठीक है। फिर धागा आगे करेंगे, जाली देंगे, साथ में गिनेंगे फंदे को, एक दो तीन चार पाँच, ठीक है। धागा आगे करेंगे, ये सीधा फंदा बनाएँगे एक जाली वाला, फिर धागा आगे करेंगे, फंदे गिनेंगे एक, दो, तीन, चार, पाँच, फिर धागा आगे करेंगे, जाली दे देंगे एक, धागा आगे करके जाली के साथ फंदे गिनेंगे एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। धागा आगे करेंगे, एक जाली, फिर धागा आगे करेंगे, जाली बनाएँगे एक और दो फंदे हमारे बॉर्डर के आएँगे जिनको हम एक उल्टा और एक सीधा बनाएँगे। तो यहाँ पे हमारी जाली कंप्लीट हो गई है, तीन जालियाँ बन गई हैं। अब हमको डिवाइड जो किया था हमने उनको अलग-अलग कर लेना है। तो देखिए एक, दो, तीन हो गए, चार हो गए और ये पाँच, पाँच फंदे हो गए, ठीक है, पाँच फंदे। चलो एक उल्टी रो कंप्लीट कर लेते हैं, सीधी साइड से हम फंदे बंद करेंगे। तो चलिए उल्टी रो पूरी कंप्लीट कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमारे टोटल थर्टी थ्री फंदे हो गए, ठीक है। तो पहला फंदा हम ऐसे ही ले लेंगे, दूसरा फंदा हम उल्टा बनाएंगे और एक, दो, तीन, ठीक है। फ्रंट के हमारे पांच फंदे हो गए, धागा आगे करेंगे, उल्टा बना लेंगे एक, बाजू के फंदे उल्टे बन जिनको बना रहे हैं हम, ठीक है। दो, दो फंदे बना लिए उल्टे, तीन, चार, पाँच, छः और ये सात, सात फंदे बना लिए। इधर से हम बैक हो जाएंगे और इनको बंद कर लेंगे। दो फंदों का एक, एक फंदा बंद कर लिया, दो फंदों का एक, दूसरा फंदा बंद कर लिया, दो फंदों का एक तीसरा, दो फंदों का एक चौथा, दो फंदों का एक पांचवा, दो फंदों का एक छठा और ये दो फंदों का एक सातवां। सात फंदे बंद कर लिए, ठीक है। ये तो हमारी बाजू अलग हो गई। अब हम बैक पार्ट के फंदे गिन लेते हैं। एक, थोड़ा टाइट कर लेंगे यहाँ पे, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ और ये नौ, ठीक है। नौ फंदे हमने बैक साइड के बना लिए हैं। फिर धागा आगे करेंगे, बाजू के फंदे बना लेते हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और ये सात, ठीक है। यहाँ हमारे फ्रंट में पांच बचे हुए हैं, तो इनको हम बंद करेंगे कैसे? सात फंदे बंद करने हैं, दो का एक करेंगे, एक, दो का एक, दो दो का एक, तीन, दो का एक, चार, दो का एक, पाँच, दो का एक, छः और दो का एक, सात। सात फंदे बंद कर लिए। अभी बाजू हमारी कंप्लीट हो गई। अब हम पाँच फंदे इनको बना लेंगे। एक, दो, तीन, लास्ट के दो फंदे, एक उल्टा और एक सीधा। ठीक है, ये हमारे बाजू कंप्लीट हो गए हैं। इसमें मैं दो रो और बना लेती हूँ, एक उल्टा और एक सीधा। उल्टा फंदा, उल्टी रो बना लेती हूँ, देखती हूँ सीधे में चोली फिर बड़ी हो जाती है। उल्टी रो बनाने के बाद फंदे शायद बढ़ाने पड़े तो उल्टी रो बना लेते हैं। बाजू निकालने के बाद उल्टी रो बना ली हमने और जाली हमने तीन दी थी, ठीक है। एक बार आठ जाली, दूसरी बार भी आठ, तीसरी बार भी आठ, तो ट्वेंटी फोर, चौबीस फंदे हमारे बढ़ गए। लास्ट फंदा हमेशा मैं सीधा ही बनाती हूँ, थोड़ा सा फिनिशिंग आएगी, ठीक है। तो ये देखिए छोटी सी चोली हमारी बनके तैयार हो गई है।
मैंने आपको वीडियो के फर्स्ट में बताया था कि ये चोली जो है थोड़ी सी छोटी हो गई, तो अब क्या करेंगे आप, उल्टी रो बनाने के बाद एक सीधी और एक उल्टी, दो रो और बना लीजिए, इससे आपकी चोली एकदम सही आ जाएगी, ठीक है। ये चोली मुझे थोड़ी सी छोटी लग रही है तो दो रो और बना लीजिए, उसके बाद फंदे बढ़ाइए, ठीक है।
तो अब फंदे बढ़ा लेंगे, फिर चोली बड़ी हो जाती है, ठीक है। फंदे बढ़ाएंगे, कैसे बढ़ाएंगे फंदे देख लीजिए, इस तरह से एक फंदे को हम दो बार बनाएंगे, जाली दे के बना लेते हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह और ये पंद्रह। पंद्रह फंदे बढ़ गए हमारे। एक उल्टा और एक सीधा बना लेंगे, ठीक है। चोली के बाद हमने पंद्रह फंदे बढ़ा बढ़ा लिए हैं। बैक रो टोटल ही बैक पूरी की पूरी उल्टी बना लेंगे इस तरह से। तो चलिए रो कंप्लीट कर लेते हैं।
तो देखिए यहाँ पे हमने पंद्रह फंदे बढ़ा लिए थे। फिर अब हम इस रो में फिर से फंदे बढ़ाएँगे। अब हम ज़्यादा फंदे बढ़ाएँगे, ठीक है? इस तरह से पहला और दूसरा फंदा उल्टा आएगा, धागा आगे ही रखेंगे, एक फंदा ऐसे बनाएँगे और इसके बाद दूसरा फंदा ऐसे बनाएँगे। एक फंदे से तीन फंदे बनाएँगे, धागा आगे करेंगे, एक बार ऐसे जाली भी देंगे, फंदा भी बनाएँगे, एक बार इसको ऐसे, एक बार इधर से बनाएँगे, एक बार ऐसे, धागा आगे कर लिया, ये जाली दे दी और एक बार इसको ऐसे बना लेंगे, एक फंदे को दो बार धागा आगे करेंगे, देखिए जाली दे दी, फंदे को स्किप नहीं करेंगे, ये ऐसे बना लेंगे, ठीक है। तो इसको बना लेते हैं, पूरे घेरे के फंदे बढ़ जाएँगे हमारे एक ही साथ, ठीक है। थोड़ी सी प्रॉब्लम तो आएगी लेकिन फंदे भी बढ़ जाएँगे। तो चलिए इसको फंदे बढ़ा लेते हैं। लास्ट के दो फंदों में नहीं बढ़ाने हमने फंदे, बाकी सारे फंदों में इसी तरह से धागा आगे करके एक जाली देंगे, एक जाली से बढ़ जाएगा, एक ऐसे, तो एक फंदे में हमारे दो फंदे बढ़ रहे हैं, ठीक है। तो चलिए रो कंप्लीट कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे हमने एक फंदे को तीन फंदों में, मतलब एक फंदे से दो फंदे बढ़ाए हुए हैं। अब इसमें पता नहीं चल रहा कितने फंदे हैं। यहाँ से मैं कलर चेंज कर लूँगी। अगर आपको एक ही कलर का बनाना है तो एक कलर का भी बना सकते हैं, दो कलर या चार कलर का भी, ठीक है। तो यहाँ से मैं पहला फंदा ले लूँगी। अब इसमें गिनना भी है, ठीक है, फंदे भी गिन लेंगे साथ साथ में। तो चलिए एक फंदा बन, बना लिया हमने, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह। तो चलिए इसको कंप्लीट करके बता दूंगी मैं आपको कितने फंदे, ठीक है। तो देखिए इसमें टोटल 94 फंदे हो गए, ठीक है। तो यहाँ पे 92 फंदे हैं और 18 फंदों का हमारा पैटर्न आ रहा है। 18 फंदों का एक पैटर्न आएगा। तो 19 को हम 92 में हम डिवाइड करेंगे, उसको बांट देंगे 18 को। तो देखिए पहला फंदा और दूसरा फंदा यहाँ पे मैं उल्टा ही बना लूँगी। लास्ट में अगर दो एक्स्ट्रा नहीं बचेंगे तो बढ़ाने पड़ेंगे। तो कैसे आएगा पैटर्न देख लीजिए। यहाँ से पैटर्न शुरू होता है हमारा, दो फंदों का एक, दो फंदों का एक और दो फंदों का एक, ठीक है।
जाली देंगे, एक धागा आगे करके, दूसरी जाली धागा आगे करके, तीसरी जाली धागा आगे करके, चौथी जाली धागा आगे करके, पांचवी जाली और धागा आगे करके छः, छठवीं जाली, छः जाली दे दी। फिर धागा आगे करेंगे और दो फंदों का परले में बनाएँगे, ठीक है? दो फंदों का एक, दो फंदों का एक और दो फंदों का एक। ये हमारा पैटर्न है, ठीक है? अठारह फंदों का पैटर्न है, ये जो हमने यहाँ से शुरू किया, दो फंदों को छोड़ करके ये शुरू किया। फिर से हम रिपीट पैटर्न करेंगे, एक बार और देख लीजिए क्या करेंगे। दो फंदों का एक, दो फंदों का एक और दो फंदों का एक, ये हो गया। तीन बार हम दो फंदों का एक बनाएँगे और उसके बाद छः जाली, एक धागा आगे करेंगे, दूसरी जाली धागा आगे करेंगे, तीसरी जाली धागा आगे करेंगे, चार, पाँच और ये छः। छः जाली के बाद वापस दो फंदों का एक, दो फंदों का एक और दो फंदों का एक। ये हमारा दो पैटर्न कंप्लीट हो गया। हम यहाँ पे दो फंदों का एक, दो फंदों का एक, दो फंदों का एक करेंगे तीन बार। फिर शुरुआत में भी दो फंदों का एक, दो फंदों का एक, दो फंदों का एक करेंगे शुरुआत में भी, तो इकट्ठे होके छः हो जाएँगे, ठीक है। आपको लगेगा कि ये पैटर्न बीच में इकट्ठा आ गया है, तो ऐसे ही आएगा ये। तो चलिए इस पैटर्न को कंप्लीट कर लेते हैं। यहाँ तक देखते हैं कितने फंदे एक्स्ट्रा बचे हैं। पैटर्न वही बनाना हमने, दो फंदों का एक, दो फंदों का एक, दो, दो फंदों का एक, तीन बार हमको दो फंदों का एक बनाना है और छः जालियाँ देनी है। फिर दो फंदों का एक, दो फंदों का एक, दो फंदों का एक करना है, तो एक पैटर्न हमारा कंप्लीट हो जाएगा। यही पैटर्न हमको बार बार रिपीट करना है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे लास्ट पैटर्न रहा है, छः जाली दे दी मैंने, धागा आगे करेंगे। अब दो फंदों का एक, दो फंदों का एक और दो फंदों का एक करेंगे। तो यहाँ पे हमारे टोटल बिल्कुल एकदम ठीक फंदे बैठ रहे हैं, ठीक है। ये हमारा दो एक्स्ट्रा है, एक लास्ट वाले को हम सीधा बनाएंगे। अभी हमने नोट नहीं लगा रखा है, धागे में जोड़ नहीं रखा है, इसलिए ढीला लग रहा है, ठीक है। थोड़ा खींच लेंगे इनको, ये हो गया। अब बैक रो हमारी टोटल उल्टी बनेगी। अब यहाँ पे फंदे ज़्यादा हो गए तो खींच रहा है, ठीक है। बैक रो हम कंप्लीट करते हैं। बैक रो उल्टी बनेगी, इसके बाद जो फ्रंट रो आएगी वो सीधी बनेगी, उसके बाद बैक रो में हम पिंक फिर लगाएंगे। तो दो रो बना लेते हैं, एक उल्टी और एक सीधी, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे हमने एक डिज़ाइन बना दिया है, तो चार रो का एक डिज़ाइन होगा, ठीक है। उल्टी रो से हम शुरू करेंगे बैक टाइ बैक साइड से। बैक साइड से हम कलर चेंज करेंगे और फ्रंट साइड में हम पैटर्न देंगे, ठीक है। तो यहाँ से हम फिर से कलर चेंज कर रहे हैं, आप चाहें तो इसको कलरफुल भी बना सकते हैं।
तो ये बैक रो कंप्लीट कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे बैक रो हमने कंप्लीट कर ली है। बैक रो से हमने कलर चेंज कर दिया है। फिर से हमारा 92 फंदे 92 फंदों में एकदम ये जो पैटर्न हम बना रहे, जो डिज़ाइन में हम बना रहे, एकदम सही बैठा है वो। दो दो हमारे किनारे पे एक्स्ट्रा मतलब सिंपल फंदे आ जा रहे हैं। तो अगर आपके 92 फंदे हैं तो सही है, आपके ये पैटर्न बन जाएँगे। अगर इससे कम है तो आपको किनारों पे बहुत सारे एक्स्ट्रा रखने पड़ेंगे, ठीक है। तो दो उल्टे बनाने के बाद हम पैटर्न शुरू करेंगे। पैटर्न होता है यहाँ से शुरू, दो फंदों का एक करेंगे, दो फंदों का एक और दो फंदों का एक। तो देखिए तीन फंदे हमने कम कर लिए, ठीक है। अब हम छः जाली देंगे, धागा आगे ही हमारा एक फंदा एक जाली हो गई, फिर धागा आगे करके दूसरी जाली, धागा आगे करेंगे तीसरी जाली, धागा आगे करेंगे चौथी जाली, धागा आगे करके पांचवी जाली देंगे और ये लास्ट छः जाली, ठीक है। इसके बाद दो फंदों का एक, दो फंदों का एक और दो फंदों का एक। यहाँ तक हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसी पैटर्न को हम बार बार रिपीट करेंगे, ठीक है। तो चलिए थोड़ा सा बना लेती हूँ, उसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ कैसा लग रहा है।
तो देखिए ड्रेस हमारी कंप्लीट हो गई है। यहाँ पे हमने एक दो तीन तीन डिजाइन दिए हुए हैं, वाइट में, फिर पिंक में, फिर वाइट में, ठीक है। फिर इसके बाद मैंने पिंक कलर से यहाँ पे पर्ल में तीन रो बना लिए हैं। अब ये बैक तरफ से चौथी रो हम बना रहे हैं, यहाँ पे हम फंदे बंद कर लेंगे इस तरह से, दो फंदों का एक और उस फंदे को दूसरे नीडल में लेकर दो फंदे का एक। इसी तरह से हम सारे फंदे बंद कर लेंगे। धागे को आपको बिल्कुल भी नहीं खींचना है, मतलब बिल्कुल भी टाइट नहीं करना है। अगर ये धागा टाइट होगा तो फ्रिल अच्छे से आएगी नहीं, ठीक है। तो ढीला ढीला बंद कर लेते हैं। तो चलिए इसको कंप्लीट करते हैं।
तो देखिए सारे फंदे बंद कर लिए मैंने, यहाँ पे नोट भी लगा लिया है, धागा कट कर लिया है। अब हम इसके धागे कट कर लेते हैं। धागों में ना नोट लगा लेना इस तरह से। देखिए ये जो धागे होते हैं ना, इनको हम अंदर ले लेंगे कुरुसिया की मदद से, ऐसे ऐसे ले करके एक बार और इसमें लूप ले लेंगे और इसको पूरा खींच लेंगे। तो इस तरह से नोट लग जाएगा। तो इससे हमारे धागे मजबूत भी हो जाएंगे। मतलब जब हम धुलते हैं ना, कान्हा जी की ड्रेसें अक्सर धुली जाती हैं ज़्यादातर, तो ये धुलने में ये निकलेंगी नहीं, ठीक है। कस करके इसको टाइट कर लीजिए और कट कर लीजिए। अगर हम इनको बाहर ही काट देंगे तो ये बाहर ऐसे दिख दिखते रहते हैं, ठीक है। तो चलिए इनको भी मैं कट कर लेती हूँ। तो देखिए बहुत ही सुंदर ये ड्रेस बनी हुई है। तो कैसी लगी आपको ये वीडियो ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। नए हैं चैनल में, पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाइएगा, ठीक है। तो चलिए इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। मिलते हैं आपको नई वीडियो नई प्रोजेक्ट के साथ। तब तक के लिए राधे राधे।